Hello hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैं मॉर्निंग में सुबह सुबह बनाना शेक में बना रही हूँ बच्चे के लिए। एक केला था तो मैं सोची चलो Aditya Ajay को हो जाएगा और हस्बैंड अभी सोए हुए हैं। तो अभी टाइम हो रहा है सात बज रहे हैं और आपको यहाँ से मैंने वीडियो स्टार्ट किया है आज। तो यहाँ पे मैंने चीनी डाल दिया है, इसमें दूध डाल दिया है और आज ना दूध बर्फ़ जम गया था तो ये बर्फ़ वाला दूध ही मैं इसमें इस्तेमाल किया हूँ। उसके बाद बच्चे को ये बनाना शेक पिलाने के बाद यहाँ पे मैं साफ़ सफाई में लग गई हूँ। आज मैं पूरे घर को डीप क्लीन कर रही हूँ। तो फोल्डिंग के नीचे जो भी सामान थे ना, जितने भी सामान चौकी के नीचे थे सब निकाल के इसको अच्छे से मैं पोंछ के फिर फोल्डिंग के नीचे ही सेट कर रही हूँ चौकी के नीचे। और चूहे की जो पोटी होती है ना, इसको <laughs> भेनाड़ी बोलते हैं, जो बहुत सारे निकले हैं। तो यहाँ पे जैसे जैसे जो सामान था ना वहाँ वहाँ मैं फिर सेट कर देती हूँ, जो काम के नहीं है वो बाहर निकाल के मैं फेंक दूँगी। तो आज पूरा मूड हो गया है कि आज पूरा घर के डीप क्लीन कर ही देना है, जो भी अलमारी में कपड़े उपड़े हैं ना फिर से झाड़ के सेट करनी है। क्योंकि क्या होता है ना, मतलब घर जो है ना एक हफ्ते में आपको डीप क्लीन खोजता ही खोजता है। और घर में ना ऑटोमेटिक क्या पता कहाँ से धूल आ जाते हैं। वैसे खिड़की वगैरह बंद रहता है, सोच लीजिए कि अगर हम घर में रहते हैं तो इतना धूल निकलती है, अगर बाहर में रहते हैं तो सोचिए हमारे फेफड़े में कितने धूल जाते होंगे सांस लेने के थ्रू। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो भी सामान थे ना इसको मैं सेट कर देती हूँ। उसके बाद मैं झाड़ू पोछा लगाऊंगी। और Aditya and Ajay channel को बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे Aditya Ajay को मैं तैयार कर दिया हूँ और वो दोनों क्लास कर रहे हैं। और अभी पाँच मिनट का ब्रेक टाइम हुआ है और यहाँ Ajay का ना क्लास साढ़े सात बजे से स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे मॉर्निंग में मैं उठी थी तो बस, तो आज अभी तक अभी मैं चाय नहीं बनाई हूँ क्योंकि हस्बैंड अभी सोए हुए हैं और बच्चे को मैं मिल्क शेक बना के दे दिया है और मैं भी उसी से थोड़ा सा मैंने ले लिया है मिल्क शेक। तो यहाँ पे बस साफ़ सफाई कर लूँगी, उसके बाद झाड़ू पोछा करने के बाद फिर मैं नहाने जाऊँगी। तो यहाँ पे तो फाइनली हम झाड़ू लगा लेते हैं। तो चलिए झाड़ू पोछा लगाने के बाद मैं आप सभी से मिलती हूँ।
हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को मोस्ट वेलकम है Aditya and Ajay channel blog पे। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हो Aditya एंड Ajay चैनल को तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो जो भी ब्लॉग अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, तो फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो please Aditya and Ajay channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज लंच में मैं बनाई हूँ रोटी, दाल, चोखा और साथ में अचार है। तो यहाँ पे बस यहाँ पर लंच में कर रही हूँ और मॉर्निंग का तो मैंने कुछ दिखाया नहीं कि मैंने क्या बनाया नहीं बनाया। तो यहाँ पर लंच करने के बाद हस्बैंड बोल रहे थे, और देखिए अभी तक मैं बर्तन नहीं धोई हूँ, तो लंच करने के बाद हस्बैंड बोल रहे थे कि चाय मिल जाता तो मज़ा आ जाता। तो यहाँ पे बस मैं चाय चढ़ा दिया हूँ, तब तक इधर मैं थाली भी जल्दी जल्दी धो लेती हूँ। जब तक इधर चाय बन रही है तब तक इधर थाली भी हमारी धुल जाएगी। तो चलिए चाय बनाने के बाद और थाली धोने के बाद मैं आप सभी से मिलती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरा दूध इधर धीमी धीमी आंच पे अभी बॉयल होगा, तब तक इधर मैं बर्तन धो लेती हूँ, क्योंकि हमारे जो फ्रिजरेटर है ना उसमें ढक्कन जो है टूट गया है, इसमें ढक्कन नहीं है। तो दूध जो है ना, अगर मैं दूध रखती हूँ ना तो बर्फ़ जम जाती है, और सब्ज़ी भी रखती है तो सब्ज़ी भी बर्फ़ जम के ख़राब हो जाता है। तो मैं सब्ज़ी उब्जी ना बाहर ही रखती हूँ, और दूध अगर मैं बाहर रखूँगी तो ख़राब हो जाएगा, इसलिए बर्फ़ भी जम जाता है ना, तो दूध तो कुछ ही थोड़ा सा हल्का सा गर्म करने से या गर्म पानी में डालने से वो नॉर्मल हो जाते हैं, तो इसलिए रखना पड़ता है। तो अभी हमारा फ्रिज का कंडीशन जो है बहुत ही ख़राब है, तो दूध जो है ना बर्फ़ जम गया था, तो यहाँ पे धीमी धीमी इसको आँच पे उबाली हूँ। उसके बाद इसमें मैं चाय पत्ती और चीनी डाल देती हूँ और अच्छे से इसका कड़क चाय हम बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से चाय पत्ती के साथ उबल गया है, और चीनी जो है आप अपना अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। मेरे हस्बैंड बहुत ही कम मीठा पसंद करते हैं, तो और मुझे भी आदत हो गई है। पहले स्टार्टिंग में तो मीठा हमें अच्छा लगता था, मगर अब ना आदत सी हो गई है। जैसे आप रहते हो ना, जो जो जौन सी माहौल में रहते हो ना, उस माहौल से आप ढल जाते हो। तो हस्बैंड जो है ज़्यादा मीठा नहीं पसंद करते हैं, तो दो कप में मैं आधा चम्मच चीनी डाली हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो बस चाय बन गया है तो आज ही आप सब भी चाय पीने के लिए।
ठीक है।
तो यहाँ पे Aditya Ajay का ना आज स्कूल में एक्टिविटी था तो मैडम अजय की मैडम बोल रही थी कि जिसकी सिस्टर है तो सिस्टर के साथ राखी बंधाए और अजय राखी अपना खुद बनाया था और जिसके पास सिस्टर नहीं है, जिसका सिस्टर नहीं है तो अपना भाई से राखी बंधवा के हमें फ़ोटो क्लिक करके भेजे।
ऐसे हाँ फ़ोटो फ़ोटो करो। थोड़ा और पीछे फ़ोटो। वीडियो नहीं कर रही फ़ोटो।
तो बस अजय Aditya से राखी बंधवा लिया और Aditya Ajay से राखी बंधवा लिया एक दूसरे से। और यहाँ पे मैं कपड़ा उपड़ा फोल्ड कर रही हूँ। देख सकते हो कितना सारे कपड़े हैं, सब मुझे फोल्ड करके अलमारी में फिर से मुझे सेट करनी है। और चींटियाँ आजकल ना बहुत ज़्यादा ही हो रही है। और एक हफ़्ता पहले ही मैं पूरा अलमारी से कपड़े उपड़े निकाल के मैं सेट वेट किया था, मगर फिर से आज मैं कर रही हूँ क्योंकि चींटी ना बहुत ज़्यादा ही परेशान करके रख दिया है। लाल वाली चींटियाँ तो और ज़्यादा एकदम पूरा डेंजरस होते हैं, जहाँ भी डंक मारता है ना मतलब जोश में ला देता है, थोड़ा मतलब होश जो होता है ना बेहोशी की हालत में वो होश में आ जाते हैं, तो इतना डेंजरस है। उसके बाद आज मैं नहाई थी ना और बच्चे को नहलाई थी तो कपड़ा नहीं धोई थी, तो अभी मैं आ गई हूँ कपड़ा धोने के लिए। और Aditya Ajay का छुट्टी हो गए हैं स्कूल का, तभी वो राखी बंधवा के फ़ोटो क्लिक करके भेज रहा था। तो यहाँ पे बस मैं कपड़ा थे तो उसको मैं जल्दी जल्दी गार लेती हूँ और डाल दूँगी। और मौसम बहुत अच्छे हो रहे हैं और गर्मी तो बहुत है, गर्मी है मगर मौसम बहुत अच्छे हैं। अभी मॉर्निंग में तो बहुत ही डेंजरस थे, मतलब धूप जो है ना बहुत ज़्यादा ही कड़क निकली थी, मगर अभी जो है टाइम दो बज रहे हैं, दो या ढाई बज रहे होंगे। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ कपड़ा गारने के लिए। धूप जो है ख़त्म हो गया है, आज बादल टाइप हो गया है तो इसलिए तो यहाँ पे सारे कपड़े को धो लेते हैं, फिर धूप में डाल दूँगी। तो यहाँ पे कपड़ा धोने के बाद यहाँ पे मैं अपना फेस को धो लेती हूँ, क्योंकि बादल टाइप तो है मगर गर्मी जो होता है ना गुम्मस टाइप, उस टाइप का गर्मी हो गया है। तो यहाँ पे बस अपने फेस को धोने के बाद यहाँ पे मैं प्लांट में पानी डाल देती हूँ, क्योंकि प्लांट का जो मिट्टी है ना पूरा सूखा पड़ गया है। तो यहाँ पे मैं मिट्टी पानी डालने के लिए आ गई हूँ, थोड़ा सा इसमें राहत मिल जाएगी प्लांट में। तो अभी तो मैंने पानी वानी डाल दिया, मगर दस मिनट के बाद इसका प्ला जो फूल वूल है ना उसका अलग से एनर्जी आ जाती है। तो यहाँ पे मैं सभी कपड़े को मैं डाल दिया हूँ और उसके बाद मैं नीचे आ गई हूँ और यहाँ पे रात की डिनर की तैयारी कर रही हूँ। अब रात की हो गए हैं सात बज गए हैं। कपड़े उपड़े धोने के बाद ना कुछ अभी मैं बीच में सूट नहीं कर पाई थी। तो यहाँ पे मैं सात बज रहे हैं और यहाँ पे मैं चावल बना लिया हूँ और चावल में ही आलू डाल दी थी। तो यहाँ पे मैं झोर की तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पे सत्तू लिया हूँ दो तीन चम्मच और इसमें मैं लाल मिर्च का पाउडर डाल दूँगी। और आज मैं जो है ना सत्तू का झोर खाने का मन किया था, ऐसे तो दाल भी है मगर मैं सोची कि चलो अब बहुत दिन हो गया सत्तू का झोर खाने के लिए। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाली हूँ और ज़रूरत के हिसाब से हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट में डाल दूँगी।
यहाँ पे मैं अदरक लहसुन का पेस्ट में पीस रखी हूँ तो अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ और पानी डाल के इसको हम घोल तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास दही है ना, खट्टी दही है तो दही भी इस्तेमाल कर सकते हो, मगर दही नहीं है हमारे पास तो मैं ऐसे ही बना रही हूँ। और यहाँ पे एक प्याज मैं काटी हूँ मीडियम साइज़ का और इसमें मैं तेल डाल देती हूँ। तेल डालने के बाद इसमें मैं सूखी मिर्च डाल देती हूँ। और ये जो झोर है ना, खाने में बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगती है, एकदम सोना सोना सा लगता है। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा ही पसंद है तो मैं सोची चलो आज मैं बनाते हैं झोर ही। तो उसके बाद यहाँ पे जीरा डाल दिया हूँ और जो लाल मिर्च था ना, थोड़ा ज़्यादा ही मैं डाली थी, और क्योंकि चोखे के लिए मुझे निकालना था लाल मिर्च। और यहाँ पे थोड़ी सी हींग में डाल दिया हूँ जीरा डालने के बाद और सूखी मिर्च है। उसके बाद इसमें मैं एक कटा हुआ प्याज डाल देती हूँ और लंबे लंबे टुक, लंबे लंबे इस तरह से जुलियन में काटती हूँ। तो इसको ज़्यादा नहीं पकाना, फिफ्टी परसेंट ही मैं प्याज को पकाऊंगी या पिंक कलर आने तक। और उसके बाद जो सत्तू का झोर मैंने तैयार किया ना घोल, वो मैं डाल देती हूँ और उसको अच्छे से उबाल आने तक इसको हम पका लेंगे। और यहाँ पे मैं दिखा रही थी आपको लाल मिर्च जो मैंने तेल में पकाई थी और नमक डाल के मैं इसको इस तरह से मैश कर लिया हूँ। और चोखा मैं बना रही हूँ तो चोखे में मैंने डाल दिया, तो आलू को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो आज का हमारा डिनर यही है, सत्तू का झोर, चावल, चोखा, अचार। तो आज ही आप सभी खाने के लिए। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.